हेलो दोस्तों, खान एजुकेशन सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम लोग LCM HCF का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे जो हर एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है 36 और एन के HCF और LCM क्रमशः 9 और 180 हैं, तो एन का मान ज्ञात करें। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो आप एक फॉर्मूला याद रखिएगा कि दो संख्याओं का मल्टीपल उसके LCM इंटू HCF के बराबर होता है। ये आपको पहले से भी पता होगा, नहीं पता होगा तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा कि दो संख्याओं का मल्टीपल उसके LCM इंटू HCF के बराबर होता है। तो एक संख्या मेरा 36 दिया हुआ है, दूसरा संख्या नहीं दिया है तो इसको एन रख देते हैं। फिर LCM आपका कितना दिया हुआ है, तो LCM आपका दिया हुआ है 180 और HCF दिया हुआ है आपका 9। ठीक है, इसको यहाँ पे पुट करिए और पुट करके इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका 18 से कट जाएगा, अठारह दहा में एक सौ दस, अठारह से अठारह दूनी छत्तीस, उसके बाद दो से ये कट जाएगा, दो पचे दस, यानी एन का वैल्यू आपके आ गया नौ पचे पैंतालीस, एन का वैल्यू, यानी कि आपका दूसरा नंबर वाला जो संख्या है वो पैंतालीस है। यही इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन संख्याओं का उच्चतम समापवर्तक बारह है, यदि वे one is to two is to three के अनुपात में हैं तो संख्याएं ज्ञात करें कि वो संख्या कौन सी है। तो देखिए इनका रेशियो कितना दिया हुआ है, तो one is to two is to three दिया हुआ है, और इनका HCF कितना दिया हुआ है, तो बारह दिया हुआ है। याद रखिएगा कि जो HCF होता है वो तीनों में मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि अगर मान लीजिए हम इस इसको संख्या मान लेते हैं वन एक्स और टू एक्स और थ्री एक्स, तो एक्स का वैल्यू बारह है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर सब में एक्स है और HCF इसका बारह है, यानी एक्स बराबर इसमें बारह है। तो बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बारह हो जाएगा, ये चौबीस हो जाएगा और ये छत्तीस हो जाएगा। बोला है कि वो संख्याएं कौन सी हैं, तो वो संख्याएं बारह, चौबीस और छत्तीस हैं। ठीक है, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर ये अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याएं फाइव इस टू सिक्स के अनुपात में है, उनका LCM 660 है, तो छोटी संख्या ज्ञात करें। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो जो दो संख्याओं का अनुपात दिया हुआ है फाइव इस टू सिक्स, इसी को आप संख्या बना लीजिएगा। तो एक ठो हो जाएगा फाइव एक्स और एक ठो हो जाएगा सिक्स एक्स। ठीक है, और दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है उसके LCM इंटू HCF का। तो देखिए यहाँ पर आपका LCM दिया हुआ है 660 और HCF क्या होगा, तो दोनों में आप क्या किए हैं कि x लगा दिए हैं, तो दोनों का हाईएस्ट कॉमन x है, तो इसका HCF x हो जाएगा। याद रखिएगा, हम एक संख्या माने फाइव एक्स, एक संख्या माने सिक्स एक्स, यहीं से लेकर, तो यहाँ जो दोनों में मल्टीप्लाई किए ना x से, यही इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, तो यही इसका HCF हो जाएगा। तो इसीलिए जो फॉर्मूला है उस पर पुट कर दिए दो संख्याओं का multiple in equal to LCM into HCF. उसके बाद इस एक्स एक्स को काट दीजिए, छः से ये काटिए तो आपका 110 हो जाएगा और इसको पाँच से काटिएगा तो पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, यानी x equal to आपका बाईस आ गया। X का वैल्यू बाईस आ गया। और आपको बोला क्या है, छोटी संख्या ज्ञात करें। तो देखिए छोटी संख्या क्या होगा, फाइव एक्स हो जाएगा, सिक्स एक्स तो बड़ी संख्या होगा और फाइव एक्स छोटी संख्या होगा, यानी फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए बाईस को, तो फाइव से मल्टीप्लाई करिएगा बाईस को तो आपका हो जाएगा बीस पच्चीस सौ, एक सौ दस, यानी कि छोटी संख्या इसमें एक सौ दस होगा। दो संख्याओं का अनुपात टू इस टू थ्री है तथा इनका LCM अड़तालीस है, इन संख्याओं का योग ज्ञात करें। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो जो आपका अनुपात दिया है टू इस टू थ्री, इसी में आप एक्स लगा लीजिएगा और इस संग, इसको संख्या बना लीजिएगा, ठीक है। तो आपका एक अनुपात क्या है, टू दिया हुआ है तो टू एक्स मान लिए, और एक ठो दिया है थ्री तो इसको थ्री एक्स मान लिए, और इसी को हम लोग संख्या मान लिए कि एक ठो संख्या टू एक्स है और एक ठो संख्या थ्री एक्स है। और आपको पता है कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है उसके LCM इंटू HCF के। तो देखिए यहाँ पे LCM दिया हुआ है अड़तालीस तो LCM लिख लिए, और HCF नहीं दिया हुआ है तो HCF इसमें देखिए दोनों में कॉमन फैक्टर क्या है, हाईएस्ट कॉमन एक्स है, तो इसीलिए HCF हम क्या मान लिए, एक्स मान लिए, ठीक है। और दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है LCM इंटू HCF के। और दो संख्या में दोनों संख्या पुट कर दिए और LCM जो दिया हुआ था उसको यहाँ लिख दिए और HCF के जगह एक्स ले लिए क्योंकि दोनों में हाईएस्ट कॉमन एक्स है, ठीक है। इतना कर लीजिएगा तो ये आपका आसानी से बन जाएगा। इसके बाद इसको काट लीजिएगा, एक्स एक्स काट लिए, फिर तीन से ये काट लिए तो सोलह हो गया और दो से इसको काट लिए तो आठ हो गया, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया, तो एक्स का वैल्यू आपका एट आ गया। ये एट आपका एक्स का वैल्यू आ गया। इसको एक्स का यहाँ पे पुट करिए, टू एक्स है तो टू एक्स में टू इंटू एक्स करिए तो आठ दूनी सोलह हो जाएगा, और यहाँ थ्री एक्स है तो तीन इंटू आठ करिए तो चौबीस हो जाएगा, यानी एक संख्या आपका सोलह आ गया और एक संख्या चौबीस आ गया। दोनों संख्या को बोला है कि योग कितना होगा, तो चौबीस और सोलह को जोड़िएगा तो आपका चालीस आएगा जोड़कर, यानी आपका आंसर चालीस है, ठीक है।